अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखेंगे कि टीचिंग ऑफ मैथमेटिक्स और लिटरेचर जब हम कंबाइन कर रहे हैं तो उसमें एक इंटरेस्टिंग टर्म को हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है bibliotherapy and teaching mathematics. Bibliotherapy क्या है इसको हम देखते हैं। टीचर्स को बुनियादी तौर पे जब वो मैथमेटिक्स पढ़ा रहे होते हैं क्लासरूम में तो उन्हें रियलिस्टिक टीचिंग स्ट्रेटजीज़ अपनानी चाहिए ताकि बच्चे जो हैं वो मैथ की एंजाइटी से बच सकें। रियलिस्टिक का मतलब ये है कि बच्चों की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ के बारे में हो, बच्चों से इतनी हाई एक्सपेक्टेशन ना रखें और बच्चों से वो एक्सपेक्टेशन रखें जो उनकी करिकुलम की गाइडलाइन के अंदर मौजूद हैं और जो बच्चों की पर्सनल नीड है वो उसके मुताबिक उनको डील करें और उनको आहिस्ता आहिस्ता सपोर्ट करें। सो टीचिंग स्ट्रेटजीज़ ऐसी हों जो बच्चों को हेल्प आउट करें, उनकी कॉन्फिडेंस को डेवलप करें मैथ में, ना कि उनके अंदर एंजाइटी डेवलप कर दें। तो इंस्ट्रक्टर को उसके लिए एक और काम भी करना चाहिए, वो ये है कि ऐसा सेफ स्पेस हम क्रिएट करते हैं एज अ टीचर जहाँ बच्चे आके कंफर्टेबली अपनी फीलिंग आपसे बयान कर सकते हैं कि मुझे ये प्रॉब्लम मैथ का सॉल्व करने में आ, कितना टाइम लग रहा है या बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है या मेरा कॉन्फिडेंस शैटर हो रहा है, और वो अपनी थॉट और एक्सपीरियंसेस आपसे शेयर कर सकें, चाहे वो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हो जो आप उन्हें पढ़ा रहे हैं या उन्हें पास्ट में कोई इशू हो मैथमेटिक्स से रिलेटेड, आप उन्हें वो सेफ स्पेस दें, आप उन्हें वो कॉन्फिडेंस दें कि वो आपसे आके डिस्कस करें। डिस्कशन ही वो पॉइंट है जहाँ से थेरेपी शुरू होगी। Bibliotherapy क्या है? रिसर्च में साइकोलॉजिस्ट इस टेक्निक को बताते हैं कि इस थेरेपी के थ्रू लोग क्या करते हैं, उनकी एंजाइटी कम हो जाती है और एंजाइटी कम होने से जो भी उनके सर्कमस्टेंसेस हैं, प्रॉब्लम है, वो उन्हें बेहतर तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, बेहतर तरीके से उन्हें बहुत अच्छे सॉल्यूशन जो हैं वो समझ आ सकते हैं जब उनका एंजाइटी लेवल कम हो जाता है। जब हम बच्चों के साथ होते हैं और हम कोई रीडिंग स्केजुअल करते हैं, किताबें उनके पास लेकर आते हैं, तो जब बच्चे किताबों में वो पर्सपेक्टिव पढ़ते हैं जिससे वो ख़ुद गुजर रहे होते हैं तो उनका अपना पर्सपेक्टिव चेंज होता है। वो उसमें देखते हैं कि वही प्रॉब्लम जो मेरा प्रॉब्लम है वो ये कैरेक्टर फेस कर रहा है और वो उसे किस तरीके से निकल रहा है। तो ये एक बेहतरीन तरीका है Bibliotherapy जिसके थ्रू बच्चों के अंदर हम पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप कर सकते हैं, कैरेक्टर डेवलप कर सकते हैं और उसके थ्रू हम उन्हें सिखा सकते हैं कि कौन से पॉजिटिव वेज़ हैं जिससे वो अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। रेलेवेंट लिटरेचर जब हम बच्चों को प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर यूनिक सिचुएशंस होती हैं और चैलेंजिंग सिचुएशंस होती हैं, आप बच्चे उन प्रॉब्लम्स को पढ़ते हैं, उन्हें अंडरस्टैंड करते हैं और उनको अंडरस्टैंड करने के साथ साथ वो अपने आप को अंडरस्टैंड करते हैं कि हमें क्या प्रॉब्लम्स हैं, आ, क्या ये कैरेक्टर के साथ जो कुछ हो रहा है इमोशनली, जैसे कि हमारे सामने अभी एक किताब गुजरी थी जिसका नाम था मैथमेटिकल कर्स, क्या यही इश्यूज़ मेरे साथ भी हैं? सो रिसर्चेस हमें ये बताती हैं बच्चों के जो सोशल और इमोशनल इश्यूज़ हैं आ, उनको बेहतरीन तरीके है उनको हल करने का, बच्चों को रियलाइजेशन करवाने का, बच्चों को वे आउट बताने का लिटरेचर। तो बच्चों के लिए आप लिटरेचर क्लास में लेके जा सकते हैं उनकी स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स को सामने रखते हुए। टीचर्स जो हैं बुनियादी तौर पे आ, बच्चों की थिंकिंग और बिहेवियर को जो इम्प्रूव कर रहे होते हैं, उनकी ये फाइंडिंग्स बताती हैं कि वो टीचर जिन्होंने Bibliotherapy इस्तेमाल की क्लास में, उनके स्टूडेंट में उनकी थिंकिंग प्रोसेस, उनका जो बिहेवियर है, चाहे वो मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्विंग बिहेवियर है, वो बहुत ही इम्प्रूव हुआ है और इस Bibliotherapy का बच्चों पे एक बहुत पॉजिटिव असर हमें नज़र आता है। इसके अंदर बहुत ज़रूरी है कि जब आप एक कहानी बच्चों को चाहे पढ़ के सुनाएं या पढ़ने को दें, उसके बाद आप डिस्कशन करें। आज जो आप रीडिंग असाइन कर रहे हैं वो हर बच्चे को उसके अंदर डिस्कशन और कन्वर्सेशन का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों की एंजाइटी कम करने के लिए हम ऐसी किताबें चूज़ कर सकते हैं जो फेरी टेल्स टाइप हों, जो डिफरेंट किस्म की कहानियाँ हों, जो इसमें फ़न हो, ताकि बच्चे डायरेक्ट मैथमेटिक्स पढ़ने की जगह उन कहानियों के थ्रू मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट पढ़ें। डेफिनेटली उससे भी उनकी एंजाइटी रिड्यूस हो जाती है। अब हम कैसे अरिथमेटिक एंजाइटी को रिड्यूस करते हैं, उसका एक बेहतरीन तरीक़ेकार ये है कि Bibliotherapy है, उसको हम क्लासरूम में किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। हम बच्चों को बाआवाज़ बुलंद ऐसी कहानियाँ पढ़ के सुना सकते हैं। तो आपको ऐसी कहानियाँ ढूंढनी है, जिसकी एग्जांपल यहाँ पे दी हुई है गैब्रिया नेम्ड एआई या अरिथमेटिक कर्स, जिसके अंदर वो एक सिचुएशन से गुजरता है, एक बच्चा जो करेक्टर है, और डेफिनेटली बच्चे उस करेक्टर से अपने आप को मैच कर सकते हैं। फिर हम उस कहानी को सुनाने के बाद बच्चों से सवालात कर सकते हैं आ, कि उनके अपने जो नेगेटिव अरिथमेटिक एक्सपीरियंसेस हैं वो क्या हैं, और उनको मैच करके देख सकते हैं कि आप जो भी फीलिंग है एंजाइटी की और डिप्रेशन की, उसमें आप अकेले नहीं हैं, उसमें और भी लोग हैं जो इस किस्म की फीलिंग से गुजरते हैं। डेफिनेटली बच्चे जब उस करेक्टर में आ, ये तमाम फीलिंग्स देखते हैं तो ये उनके लिए एक थेरापेटिकल होती है, उसमें उनका कथारसिस होता है और उनको ये एहसास होता है कि वो इस एहसास में अकेले नहीं हैं। ये एक बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है जो लोगों में है। इसमें शर्मिंदा होने की जगह हमें इस पर वर्कआउट कर सकते हैं। जैसे ये करेक्टर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, मैं भी अरिथमेटिक के प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता हूँ।